Hello and welcome everyone. आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास टेंथ का Light Reflection and Refraction. देखो, जब भी हम लोग रिफ्लेक्शन की बात करते हैं तो उसके अंदर क्या होता है, एक रे ऑफ light आ रही होती है और वो सरफेस से टकराने के बाद बाउंस बैक करती है, मतलब कि लौट जाती है। तो इसी फिनोमेना को हम लोग रिफ्लेक्शन बोलते हैं। रिफ्रैक्शन के अंदर क्या होता है, जैसे हमने एक रे ऑफ light को वाटर से पास करा, जैसे ही ये रे ऑफ light वाटर से पास हो रही है, इसको देखो सीधे इस पोजीशन में जाना चाहिए था, लेकिन ये हल्की सी टिल्ट हो गई। वाई? Because ये एयर के अंदर आई है। एयर क्या होता है, थोड़ा लाइटर मीडियम होता है कंपेयर टू वाटर। एयर थोड़ी light होती है, तो इसकी हल्की सी ये जो पोजीशन चेंज हुई है, इसी फिनोमेना को हम लोग बोल देते हैं रिफ्रैक्शन। रिफ्लेक्शन के अंदर क्या हो रहा था, बाउंस बैक हो रही थी। रिफ्रैक्शन के अंदर क्या हो रहा था, हल्का सा इसने जो इसकी पोजीशन थी वो चेंज करी due to the medium. Generally दो टाइप के स्पेरिकल मिरर्स होते हैं, एक होता है कॉन्केव और दूसरा होता है कॉन्वेक्स। कॉन्केव की जो रिफ्लेक्टिंग साइड होती है वो अंदर की तरफ होती है। ये देखो, केव मतलब केव का रास्ता कैसा होता है, कुछ इस तरीके का गुफा जैसा रास्ता होता है अंदर की तरफ। और कॉन्वेक्स की रिफ्लेक्टिंग साइड हमेशा बाहर की तरफ होती है, बल्जिंग हो रखी होती है ये आउटवर्ड्स। तो I hope अब आपको क्लियर होगा स्पेरिकल मिरर्स के बारे में। अब मैंने बोला है स्पेरिकल मिरर्स टू टाइप के। स्पेरिकल का मतलब क्या होता है, गोल। तो मतलब पहले कभी ना कभी ये एक गोल से मिरर से ही डिवाइड होके आई हैं कॉन्केव और कॉन्वेक्स। बिल्कुल कुछ इस तरीके से दिखते थे पहले कॉन्केव और कॉन्वेक्स। जब हमने इन्हें बीच से काटा, डिवाइड करा, तब जाके हमें ये अलग-अलग मिले हैं। अब ये जो बड़ा सा स्पेरिकल मिरर है, इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमें पढ़ने हैं। देखो, इस जो बड़े से स्पेरिकल मिरर का सेंटर पॉइंट होता है, इसे बोलते हैं हम लोग सेंटर ऑफ कर्वेचर, और इसी के सामने होता है पोल, जिसको हम लोग पी से रिप्रेजेंट करते हैं, और सेंटर ऑफ कर्वेचर को सी से। अब जब भी हम लोग सेंटर और कर्वेचर और पोल को जोड़ते हैं एक लाइन से, तो उस लाइन को हम लोग बोलते हैं प्रिंसिपल एक्सिस। अब ये जो प्रिंसिपल एक्सिस है, इसके बीच में भी एक पॉइंट होता है जिसको हम लोग बोलते हैं फोकस, जिसे हम लोग एफ से भी डिनोट करते हैं। तो I hope अब आपको ये क्लियर होगा। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ का ध्यान देना कि ये जो हमारी प्रिंसिपल एक्सिस है, क्या ये रेडियस भी हो सकती है सर्कल की? बिल्कुल एग्जैक्टली इसकी रेडियस भी हो सकती है ये। तो यहाँ पर जो फोकल लेंथ होगी वो क्या होगी, हम लोग बोल सकते हैं कि it is half of the radius, मतलब ये जो रेडियस है इसका हाफ है, तो इसको आर बाई टू से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। तो इसी तरीके से कुछ हमारा जो स्ट्रक्चर है पूरा वो बन गया, तैयार हो गया, और इसी के बेसिस पे अब हम आगे के कंसेप्ट्स समझेंगे। तो अब हम समझने वाले हैं कॉन्केव मिरर के बारे में। कॉन्केव मिरर एक स्पेरिकल मिरर होता है जिसकी रिफ्लेक्टिंग साइड अंदर की तरफ होती है। ये देखो, ये जो अंदर की तरफ आपको दिख रहा है, it is known as the reflecting side of concave mirror. Sir अगर हम लोग पीछे से रेज ऑफ light को रिफ्लेक्ट करने की कोशिश करेंगे तो होगी क्या? नहीं होगी, कॉन्केव के केस में नहीं होती। नेक्स्ट, अच्छा अगर हम लोग प्रिंसिपल एक्सिस की डेफिनेशन देखें या फिर प्रिंसिपल फोकस की डेफिनेशन देखें तो वो क्या होती है, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको बस डेफिनेशन पता होनी चाहिए। देखो, कभी भी एक रे ऑफ light जो कि पैरेलल है किसके, प्रिंसिपल एक्सिस वाली लाइन के, देखो प्रिंसिपल एक्सिस वाली लाइन आपको याद होगी। प्रिंसिपल एक्सिस लाइन के जो भी रे ऑफ light पैरेलल है वो जैसे ही रिफ्लेक्ट होगी तो वो किससे पास होगी, फोकस वाले पॉइंट से। तो इसी वाले पॉइंट को हम लोग बोलते हैं, this point is known as principal focus of concave mirror. बहुत बहुत सिंपल सी डेफिनेशन है, ये डेफिनेशन हमने पूरी अच्छे से डिटेल में समझ ली। एक रे ऑफ light आई जो टकराई, टकराने के बाद रिफ्लेक्ट होने के बाद जब ये पास करेगी तो किससे पास करेगी, it will pass through principal focus. Next, किस तरीके से हम लोग कॉन्केव मिरर के ऊपर इमेजेस ड्रॉ करते हैं, देखो कुछ रूल्स हैं। सबसे पहले एक रे ऑफ light जो कि पैरेलल है आफ्टर रिफ्लेक्शन वो पास करेगी थ्रू फोकस। मतलब यहाँ से एक रे ऑफ light आई पैरेलल, किसके पैरेलल है, ये प्रिंसिपल फोकस के पैरेलल है। जैसे ही ये टकराएगी यहाँ पर, देखो रिफ्लेक्ट होगी जैसे ही ये, तो ये किससे पास करेगी, it will pass through focus. एक रे ऑफ light जो कि पास करेगी थ्रू फोकस, आफ्टर रिफ्लेक्शन वो पैरेलल बन जाएगी। तो एक रे ऑफ light आई जो कि फोकस के थ्रू पास हुई, फोकस से पास होने के बाद जैसे ही ये रिफ्लेक्ट होगी ये क्या बन जाएगी, पैरेलल। एक रे ऑफ light जो कि सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास करेगी, ये देखो एक रे ऑफ light को हमने सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास कराया है, तो वो जैसे ही रिफ्लेक्ट बैक करेगी तो सेम पाथ पर ही वो रिफ्लेक्ट बैक करेगी। ठीक है, क्लियर होना चाहिए अब आपको। थ्री ही रूल्स हैं, इन तीन रूल्स को अच्छे से समझ लेते हैं एक और बार। एक रे ऑफ light आई पैरेलल, रिफ्लेक्ट होने के बाद वो किससे पास हुई, फोकस से। एक रे ऑफ light आई जो कि फोकस से पास हो रही थी, रिफ्लेक्ट होने के बाद मिरर से कैसी हो गई, पैरेलल। एक रे ऑफ light थी जो कि सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास हुई, रिफ्लेक्ट होने के बाद वापस उसी, उसी रास्ते पर वो चली जाएगी। अब हम लोग कुछ इमेजेस ड्रॉ करके देखते हैं, लेकिन उससे पहले आपको पता होना चाहिए कि एक ऑब्जेक्ट का हेड क्या होता है और टेल क्या होती है। एरो वाला साइड हेड होती है और नीचे वाली साइड टेल होती है। चलो अब हम लोग ऑब्जेक्ट को अलग-अलग पोजीशंस में पुट करने वाले हैं और डिटेल में समझने वाले हैं कैसे करैक्टरिस्टिक्स होंगे इमेज के। ऐसा आपके एग्जाम में भी आ सकता है, तो अच्छे से समझ लेना। Object beyond centre of curvature, हमने क्या करा, ऑब्जेक्ट को सेंटर ऑफ कर्वेचर के पीछे रख दिया। एक रे ऑफ light को बिल्कुल स्ट्रेट ले गए हम लोग, और फिर एक रे, रे ऑफ light को हमने पास करा सेंटर ऑफ कर्वेचर से। अच्छा, सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास करेंगे तो रूल नंबर थ्री के अंदर हमने क्या पढ़ा था, सेंटर ऑफ कर्वेचर से जो भी रे ऑफ light पास होगी वो वापस रिफ्लेक्ट बैक होगी। तो ये चीज़ तो क्लियर है। देखो जैसे ही हमने पास करा इसको सेंटर ऑफ कर्वेचर से, ये वापस अपने रास्ते पर आ गई। अच्छा, फिर हमने क्या करा, एक रे ऑफ light को बिल्कुल पैरेलल पास करा था टू प्रिंसिपल एक्सिस। जैसे ही वो रिफ्लेक्ट होगी वो किससे पास होगी, it will pass through focus. अब ये जो दोनों रेज ऑफ light है ये कहाँ पर आकर मिल रही हैं, इस वाले पॉइंट पर। तो इस वाले पॉइंट को हम हाईलाइट कर लेंगे और प्रिंसिपल एक्सिस वाली जो लाइन है वहां से इस पॉइंट तक एक लाइन खींच देंगे। नीचे हम लोग बोलेंगे ए डैश और ऊपर बोलेंगे बी डैश, और हेड और टेल बना देंगे ऑब्जेक्ट का। इस तरीके से कुछ हमारा ऑब्जेक्ट ड्रॉ होगा जब ऑब्जेक्ट होगा बियॉन्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर।
अच्छा, अब इसकी इमेज के करेक्टरिस्टिक्स बताने हैं आपको, बहुत सिंपल है, बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं लेकिन हम सिंपल तरीके से समझेंगे। सबसे पहले आप ये बताओ कि कहाँ पर जो हमारी ये जो इमेज फॉर्म हुई है उसकी लोकेशन क्या है। तो यहाँ पर आप एक चीज़ देखो कि इमेज कहाँ पर फॉर्म हुई है, between centre of curvature and focus, इन दोनों के बीच में। तो क्या लिखोगे, image is form between focus and centre of curvature. अच्छा, इमेज कैसी है, सीधी है या उल्टी है? इन्वर्टेड, मतलब कि उल्टी है, उल्टी चीज़ों को हम लोग इन्वर्टेड बोलते हैं। फिर इमेज कैसी है, रियल है या फिर नकली है? अच्छा, रियल कैसे पता लगेगा आपको? क्या ये जो हमने रे ऑफ light जो पास कराई थी, क्या ये असलियत में यहाँ पर एक दूसरे से मीट करी हैं? बिल्कुल, ये जो लाइन थी ये असलियत में मीट करी हैं, इस वजह से इमेज क्या होगी, रियल। अच्छा, इमेज का साइज देखो रियल वाली ऑब्जेक्ट से, ये ऑब्जेक्ट है और ये हमारी इमेज बनी है इस ऑब्जेक्ट की, तो ऑब्जेक्ट का साइज तो बहुत बड़ा है और जो हमारी इमेज है वो बहुत छोटी फॉर्म हुई है, तो डिमिनिश्ड यानी कि बहुत छोटी फॉर्म हुई है इमेज। तो ये अब आपको याद रखने हैं पॉइंट्स, इस तरीके से हम करेक्टरिस्टिक्स बता सकते हैं इमेज के। अच्छा, ऑब्जेक्ट को अब हम लोग पुट करते हैं नियर सेंटर ऑफ कर्वेचर। अच्छा, एक लाइन को हमने स्ट्रेट पास करा है, ठीक है, पैरेलल पास करा है टू प्रिंसिपल एक्सिस, जैसे ही रिफ्लेक्ट होगी it will pass through focus. एक लाइन को हमने पास करा है फ्रॉम फोकस, जैसे ही ये रिफ्लेक्ट होगी ये क्या हो जाएगी, पैरेलल हो जाएगी। अच्छा, अब ये दोनों यहाँ पर इस वाले पॉइंट पर आकर ये दोनों लाइंस मिल रही हैं। क्या करेंगे, सेंटर ऑफ कर्वेचर से एक लाइन खींचेंगे यहाँ तक, ठीक है, इसको नीचे वाले पॉइंट को हम लोग बोल देंगे ए डैश, ऊपर वाले पॉइंट को बोल देंगे बी डैश, सिंपल है। अच्छा, अब करेक्टरिस्टिक्स पता लगाते हैं इस इमेज के, कहाँ पर फॉर्म हुई है। सबसे पहले ये देखो, बोल देंगे सेंटर ऑफ कर्वेचर पे फॉर्म हुई है ये इमेज। अच्छा, इमेज कैसी है, सीधी है या उल्टी है? उल्टी है, इन्वर्टेड है। अच्छा, क्या ये लाइंस असलियत में मिली हैं? बिल्कुल रियलिटी में मिली हैं, तो इसको बोलेंगे हम लोग रियल इमेज। साइज कैसा है इसका, ऑब्जेक्ट से कितना बड़ा साइज है, मतलब बड़ा है या छोटा है ऑब्जेक्ट से, तो साइज तो हमें लग रहा है कि सेम ही है एज ऑब्जेक्ट, तो हम लोग क्या लिख देंगे, सेम साइज। ये हो गए कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ इमेज। थर्ड वाला पॉइंट देखते हैं। अब हमने ऑब्जेक्ट को पुट करा है between centre of curvature and focus. एक लाइन को हम लोग ले गए पैरेलल, जैसे ही हम इसे पैरेलल लेके गए तो after reflecting it passes through focus, और एक लाइन को हमने सीधे पास करा है फ्रॉम सेंटर ऑफ कर्वेचर, तो ये इसी पाथ पर रिफ्लेक्ट बैक हो जाएगी। अब ये लाइंस यहाँ पर आकर कुछ पीछे जाकर मिलती हैं। यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, अपना एक पॉइंट ड्रॉ करेंगे और फिर प्रिंसिपल एक्सिस से एक लाइन खींचेंगे और नीचे का नाम दे देंगे ए डैश और ऊपर बी डैश, हेड और टेल ड्रॉ कर लेंगे अपने ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट की इमेज का, ठीक है। अब जो इमेज है वो कहाँ पर फॉर्म हुई है, बियॉन्ड। बियॉन्ड का मतलब होता है पीछे, सेंटर ऑफ कर्वेचर के बियॉन्ड, पीछे फॉर्म हुई है। अच्छा, इमेज कैसी है, उल्टी है या सीधी है? इन्वर्टेड है, तो इसको हम लोग बोलेंगे उल्टा। नेक्स्ट है इमेज रियल है या फिर फेक है। देखो असलियत में ये लाइन मिली है तो इमेज क्या होगी, रियल। अच्छा, साइज कैसा है इमेज का, यहाँ पर ऑब्जेक्ट का साइज देखो और यहाँ पर इमेज देखो, ऑब्जेक्ट की। तो ऑब्वियस सी बात है कि ऑब्जेक्ट का साइज़ तो बहुत छोटा है कंपेयर टू इमेज, तो यहाँ पर ये जो साइज़ है ये बहुत ज़्यादा लार्ज है, लार्ज साइज़ की इमेज है। तो अब ये आपको क्लियर हो गया होगा। अब हम लोग क्या करेंगे, इस ऑब्जेक्ट को मूव करते हैं टू फोकस। फोकस के ऊपर मूव कर दिया हमने ऑब्जेक्ट को। अब हमने एक रे ऑफ light को पास करा है थ्रू, पैरेलली पास करा है एक रे ऑफ light को, और फिर ये टकराने के बाद, रिफ्लेक्ट करने के बाद फोकस से मूव करी है। अब एक रे ऑफ light को हमने मूव कर दिया है directly from centre of curvature, तो ये वहीं पर वापस रिफ्लेक्ट बैक हो जाएगी। अच्छा, अब ये जो लाइंस है ना, ये पता है कहाँ पर जाके मिलेंगी? ये पता नहीं कहाँ पर जाकर मिलेंगी, एट इन्फिनिटी जाकर मिलेंगी। इसमें आपको कुछ पॉइंट्स याद कर लेने हैं। पैरेलल रेज कहाँ पर मिलती हैं? At infinity. इमेज कैसी बनती है? इन्वर्टेड बनती है और रियल इमेज बनती है, और जो साइज होता है इमेज का बहुत ज़्यादा एनलार्ज होता है, बहुत बड़ा होता है। तो ये होता है अगर हम लोग ऑब्जेक्ट को पुट करें एट फोकस। अच्छा, अगर ऑब्जेक्ट को हम और थोड़ा आगे मूव करें बिटवीन फोकस एंड पोल करके देखें, करके देख लेते हैं। ये देखो, पोल और फोकस के बीच में हमने ऑब्जेक्ट को मूव कर दिया, एक रे ऑफ light को हमने पास करा। अब फोकस से तो कोई भी रे ऑफ light पास हो ही नहीं रही है, तो एक रे ऑफ light जो पास हुई है यहाँ पर इंसिडेंट रे आई है, आफ्टर रिफ्लेक्टिंग एक यहाँ पर चली गई है। फिर एक रे ऑफ light को हमने सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास करा है। तो अब ये वाली जो लाइंस है ये कभी भी नहीं मिलने वाली, ये चीज़ तो हमें क्लियर है। तो हमने क्या करा है, पीछे ले गए हैं, डॉट डॉट बना दिया, डॉट डॉट बना दिया। ये क्यों बनाया है डॉट डॉट? मतलब कि हमने कुछ इमेजिनेशन करी है कि अगर ये रे ऑफ light अगर पीछे की तरफ चली जाती तो इमेज कैसी बनती। ये देखो पीछे की तरफ हमने ड्रॉ करा है। फिर तो अब ये जो पीछे की तरफ हमने ड्रॉ करा है इसको किस चीज़ से रिप्रेजेंट करा है? Through dot dot. फिर हमने यहाँ पर, यहाँ कहीं पर जाकर ये बनी है तो हमने ए डैश और बी डैश बना दिया है। अच्छा, अब इस इमेज को स्टडी करते हैं कैसी इमेज फॉर्म हुई है। सबसे पहले कहाँ पर इमेज फॉर्म हुई है, देखो रिफ्लेक्टेड रेज जो है वो डाइवर्जिंग है, तो ये इमेज तो कहीं पर भी फॉर्म नहीं हुई है। ये इमेज हमने इमेजिनरी बनाई है। अब जो इमेजिनरी इमेज हमने बनाई है वो कैसी है, बिल्कुल सीधी है। ये देखो सेम एज जैसा हमारा ऑब्जेक्ट है वैसी ही इमेज भी स्ट्रेट है। तो स्ट्रेट को हम लोग क्या बोलते हैं, अपराइट या फिर इरेक्ट इन साइंस लैंग्वेज। अच्छा, इमेज कैसी है, क्या असलियत में ये इमेज बनी है? बिल्कुल नहीं, वर्चुअल बनी है। इसको बोलते हैं हम लोग फेक इमेज, नकली की है ये, असली थोड़ा ना नकली है, हमने तो इमेजिन करके बनाया है। अच्छा, साइज कैसा है इसका, ये जो नकली इमेज है इसका कंपेयर टू ऑब्जेक्ट काफ़ी ज़्यादा एनलार्ज है। देखो ऑब्जेक्ट बेचारा इतना छोटू सा है और ये इतनी बड़ी है। तो अब आपको क्लियर होगा, बिल्कुल क्लियर होगा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं ऑब्जेक्ट अगर इन्फिनिटी पे है, अगर ऑब्जेक्ट बहुत दूर है, इन्फिनिटी पर है, हमने इन्फिनिटी पे प्लेस कर दिया, तो यहाँ पर हमने एक रे ऑफ light को पास करा है, आफ्टर रिफ्लेक्शन फोकस से जाएगी ये। फिर एक रे ऑफ light को हमने यहाँ से पास कराया तो फिर दोबारा ये फोकस से जाएगी, पैरेलल रे ऑफ light. अब ये दोनों कहाँ पर जाकर मिल रही हैं rays of light? At focus. देखो बिल्कुल फोकस पे मिल रही हैं।
अब ये जो फोकस पे जाके मिली है रे ऑफ light, आप सोचो कि कितनी छोटी है ये, इतनी छोटी होगी हमारी जो इमेज होगी कि वो हमें दिख भी नहीं रही है यहाँ पर। तो इमेज कहाँ पर बनेगी? एट फोकस। कैसी बनेगी? इन्वर्टेड, उल्टी बनेगी, रियल इमेज होगी और पॉइंट के साइज जितनी होगी, देखो दिख ही नहीं रही, इतनी छोटी इमेज है। तो ये सिक्स केसेस हैं जो आपको पढ़ने हैं। इसके बाद हम कॉन्वेक्स मिरर पढ़ेंगे, लेकिन ये सिक्स केसेस आपको अच्छे से पढ़ लेने हैं। हमने सबसे पहले ऑब्जेक्ट को कहाँ पर पुट करा था? बियॉन्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर। फिर हमने ऑब्जेक्ट को पुट करा एट सेंटर ऑफ कर्वेचर। फिर ऑब्जेक्ट को पुट करा at where between centre of curvature and focus. फिर हमने ऑब्जेक्ट को पुट करा एट फोकस। फिर ऑब्जेक्ट को पुट करा between focus and principal axis. फिर हमने ऑब्जेक्ट को पुट करा एट इन्फिनिटी। अच्छा, आपको एक काम करना है, फटाफट Instagram पर जाओ और मुझे ड्रॉ करके भेजो object between centre of curvature and focus. आपको इसके करेक्टरिस्टिक्स भी लिखने हैं, इमेज कैसी फॉर्म होगी। फटाफट प्रैक्टिस करो क्योंकि ये वाले क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस के साथ ही आएगा ये कंसेप्ट समझ में। अरे अरे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ तो तुम करना ही भूल गए, फटाफट वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। सब्सक्राइब के साथ में ज्वाइन का बटन होगा, उस पर क्लिक करके आप मेंबर भी बन सकते हो। अब मेंबर बनने के क्या बेनिफिट है और मेंबरशिप क्या चीज़ है? मेंबरशिप पेड है और मेंबर बनने के आपको बहुत सारे बेनिफिट्स मिलने वाले हैं जो आपकी पढ़ाई में बहुत हेल्प करेंगे। एक तो आपके डाउट्स फटाफट क्लियर कर दिए जाएंगे अगर आप मेंबर बनते हो। एक्सक्लूसिव लिंक मिलने वाला है आपको नोट्स का, जिन नोट्स से हम लोग पढ़ा रहे हैं वीडियोस के अंदर वो आपको मिलने वाले हैं। सैम्पल पेपर्स मिलने वाले हैं। अब ये जो सैम्पल पेपर्स हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपकी पूरी एग्जाम के लिए प्रैक्टिस हो जाएगी अगर आपने इन सैम्पल पेपर्स को सॉल्व कर लिया। और इन सैम्पल पेपर्स की हेल्प से ही आप 95 प्लस स्कोर कर सकते हो। और भी बहुत सारे बेनिफिट हैं, लेकिन अब हम आगे अपने वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। अब बात करते हैं कॉन्वेक्स मिरर की। सब कुछ सेम रहने वाला है, बस एक छोटा सा चेंज है। देखो कॉन्केव मिरर में क्या हो रहा था, यहाँ अंदर की तरफ सारी चीज़ें हो रही थी। कॉन्वेक्स मिरर में क्या होता है, बस ये बाहर की तरफ से रिफ्लेक्ट करता है। कॉन्केव मिरर कहाँ से करता है, अंदर की तरफ। तो आउटवर्ड का जो इसका बल्ज होता है यहीं से ये पूरा रिफ्लेक्शन का काम करता है। अच्छा, सारी चीज़ें वैसी की वैसी रहती हैं, pole, focus, centre of curvature सब सेम एज इट इज़ रहता है। बस कुछ रूल्स हैं जो हमें पता होना चाहिए और फोकस की डेफिनेशन पता होनी चाहिए। देखो फोकस की डेफिनेशन बहुत ही सिंपल है in case of convex mirror. कोई भी पैरेलल रे आ रही होगी, देखो पैरेलल रे आ रही होगी, after it meets at focus, देखो यहाँ पर जब ये फोकस पे ही मीट करेंगी, कोई भी पैरेलल रे आएगी वो कहाँ पर मीट करेगी, it will meet at generally at फोकस, ठीक है। या फिर वो सेंटर ऑफ कर्वेचर पे हमने यहाँ पर एक रे को मूव करवाया है तो ये सेंटर ऑफ कर्वेचर पे आ रही है, ठीक है। जनरली ज़्यादातर रेज क्या कर रही हैं, they are coming and meeting at focus. तो यहाँ पर डेफिनेशन क्या हो जाएगी, the point on the principal axis at which all the rays coming parallel to principal axis will appear to meet और डाइवर्ज फ्रॉम इट। या तो यहाँ पर मिलेंगी, यहाँ फिर यहाँ से डाइवर्ज होती हुई एक अलग डायरेक्शन में जाती हुई दिखेंगी, तो उसे ही हम लोग बोल देते हैं focus of convex mirror. I hope अब आपको क्लियर होगा फोकस की definition in convex mirror. Next हम लोग चलते हैं rules to draw image on convex mirror. Convex mirror के ऊपर इमेजेस कैसे ड्रॉ करते हैं, बहुत सिंपल तरीका है। देखो अगर एक पैरेलल रे आ रही होगी तो वो जैसे ही कॉन्वेक्स मिरर से टकराएगी, ये देखो डाइवर्ज हो गई, सिंपल है, रिफ्लेक्ट हो गई, रिफ्लेक्ट होके एक अलग डायरेक्शन में चली जाएगी। बट सर यहाँ पर तो कोई भी इमेज बनती हुई नहीं दिख रही, तो इसी वजह से हमें कॉन्वेक्स मिरर में इमेजिनेशन का यूज़ करना पड़ता है। अब इस रे ऑफ light को हम लोग पीछे की तरफ ले जाएंगे तो ये कहाँ पर मिलती हुई दिख रही है, फोकस के ऊपर। A ray parallel to the principal axis after reflection will appears to diverge from the principal focus in case of a convex mirror. देखो ये तो डायरेक्टली डाइवर्ज हो जाएगी, लेकिन हम लोगों को इमेजिनेशन का यूज करके इसको पीछे मिलाना पड़ेगा। नेक्स्ट, अगर कोई रे है, if a ray is forming on focus it will become parallel. कोई भी रे अगर फोकस के ऊपर बन रही है तो वो क्या हो जाएगी, it will also become parallel. ये देखो हम एक रे को लेकर आए जो कि फोकस के ऊपर फॉर्म होनी चाहिए थी, लेकिन वो तो यहाँ पर रियलिटी में क्या हो रहा है कि वो कॉन्वेक्स मिरर से टकराकर पैरेलल हो जा रही है। बट हम लोगों ने इमेजिनेशन का यूज़ करा है, वो आ रही है ray of light, after reflection हमने क्या करा है, इसको पीछे की तरफ ले गए हैं, इमेजिनेशन, इमेजिनरी डॉट्स बनाए और ये फोकस पे जाकर मिल रही है। तो ये हो गया हमारा सेकंड रूल। थर्ड रूल क्या है, अगर कोई भी, कोई भी हमारी रे ऑफ light आती है which is passing through centre of curvature, देखो एक्चुअली में क्या हो रहा है, सेंटर ऑफ कर्वेचर से मिल ही नहीं रही है, यहाँ से डायरेक्टली कॉन्वेक्स से टकराकर वापस रिफ्लेक्ट हो रही है। लेकिन हम जब इमेजिनरी लाइंस को ज्वाइन करेंगे तो ये पीछे सेंटर ऑफ कर्वेचर से जो भी हमारी रे ऑफ light मिलेगी वो सेम पाथ पर मूव करेगी। तो ये तीन रूल्स हैं जिसके थ्रू हम कॉन्वेक्स मिरर के ऊपर इमेज ड्रॉ करते हैं। तो देखते हैं फर्स्ट वाला हमारा जो केस है। देखो यहाँ पर हमने ऑब्जेक्ट को प्लेस करा है, एक हम सीधे स्ट्रेट रे ऑफ light को लेकर गए हैं, आफ्टर रिफ्लेक्टिंग ये आप देख रहे हो कि डाइवर्ज हो गई है, लेकिन हम पीछे की तरफ क्या ले जाएंगे, लाइन को ले जाएंगे और ये फोकस के यहाँ पर लाइन हमने खींच दी है। देखो पीछे की तरफ ये वाली लाइन पे ध्यान देना आपको, बस इस वाली लाइन को हम लोग लेके गए हैं। नेक्स्ट, फिर हमने एक और रे ऑफ light ली है, ठीक है। अब इसको हमने डायरेक्टली सेंटर ऑफ कर्वेचर पे, सेंटर ऑफ कर्वेचर से रिफ्लेक्ट हुई है, ये देखो सेंटर ऑफ कर्वेचर से रिफ्लेक्ट हुई है, तो पीछे हमने इमेजिनरी डॉट्स ड्रॉ करके सेंटर ऑफ कर्वेचर पे से ज्वाइन कर दिया है। तो यहाँ पर आपको क्लियर होगा, एक हमने कहाँ पर ड्रॉ करी है फोकस पे, एक हमने कहाँ पर ड्रॉ करी है सेंटर ऑफ कर्वेचर पे। अब ये दोनों मिल कहाँ पर रही हैं इमेजिनरी लाइंस, इस वाले पॉइंट पे मिल रही हैं। तो यहाँ पर हम लोग डॉट डॉट की फॉर्म में हमारा एरो ड्रॉ कर देंगे, हेड और टेल बना लेंगे, और ये इस इमेज के करेक्टरिस्टिक्स हम लोग लिख देंगे। सबसे पहले इमेज कहाँ पर फॉर्म हुई है, बिटवीन एफ एंड पी, मतलब फोकस और प्रिंसिपल पोल के बीच में, फोकस और पोल के बीच में। नेक्स्ट वर्चुअल इमेज है, नकली की इमेज है, असलियत में थोड़ा ना मिल रही है ये जो लाइंस है रिफ्लेक्शन के बाद, ये तो पता नहीं कहाँ पर ही जा रही हैं, असलियत में नहीं मिल रही, तो वर्चुअल है। और इमेज देखो कैसी फॉर्म हुई है, ऑब्जेक्ट देखो स्ट्रेट है, इमेज भी स्ट्रेट है, तो इरेक्ट और अपराइट इमेज फॉर्म हुई है। साइज देखो एक बार इमेज का कैसा है, स्मॉल है compare to object. In the above case reflected rays never meet, ये जो रिफ्लेक्टेड रेज हैं असलियत में कभी भी नहीं मिलने वाली इस ऊपर वाले केस में, बट इमेजिन इमेजिनेशन के थ्रू हमने यहाँ पर ये बनाया है। नेक्स्ट देखते हैं इमेज फॉर्मेशन का केस नंबर टू। अच्छा, यहाँ पर पैरेलल रेज आ रही है, एट इन्फिनिटी है ये। अब ये कहाँ पर जाकर मिलेंगी, एट फोकस, ये हमने फोकस पे मिलाई है। जब ये फोकस पे जाकर मिली है तब एक चीज़ पे ध्यान देना आप लोग कि इमेज कैसी फॉर्म होगी, behind mirror, mirror near focus पे फॉर्म हो रही है इमेज, लोकेशन पता चल गई। कैसी इमेज होगी, वर्चुअल होगी, नकली की हो रही है। ये देखो पीछे ही तो हमने लाइन मिलाई है, असलियत में तो मिली नहीं रही लाइंस, तो यहाँ पर पीछे हमने इमेजिनरी लाइंस को मिलाया, that is why these are virtual. और वर्चुअल होगी तो इरेक्ट या फिर अपराइट होगी इमेज। और साइज कैसा होगा इसका, बहुत ही छोटा स्मॉल होगा। ये देखो यहाँ पर जहाँ पर मीट कर रही है, it is very small compare to the object. Next, next वाला केस हम लोग देखते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हैं वो यही दो केसेस हमें देखने थे इन कॉन्वेक्स मिरर, ये दो ही केसेस आपको प्रैक्टिस करने हैं और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं। अगर आप गलती से कॉन्केव मिरर में इरेक्ट और डिमिनिश्ड इमेज बना रहे हो तो सोच लो कि आपका ये गलत है, तो इसको ध्यान रखना है। नेक्स्ट हम लोग अब देखने वाले हैं मिरर का फॉर्मूला और कैसे इसको अप्लाई करके क्वेश्चंस को सॉल्व करना होता है। देखो मिरर का फॉर्मूला काफी सिंपल है, that is one V plus one U is equals to one F. अब जो वी है वो क्या होता है, इमेज का डिस्टेंस, ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस होता है यू, और एफ क्या होती है, फोकल लेंथ। यू और वी को हम लोग हमेशा मेजर करते हैं फ्रॉम पोल। अच्छा, रेडियस ऑफ कर्वेचर अगर गिवन है तो F is equals to R upon two. Focal length कैसे होती है, कॉन्केव मिरर या फिर लेंस की क्या होगी, नेगेटिव, और कॉन्वेक्स मिरर या फिर लेंस की क्या होगी, पॉजिटिव। देखो focal length of concave is negative, focal length of convex is positive. आसान तरीके से समझते हैं। देखो ये हमारा एक, हमने क्या लिया है, हमने साइन कन्वेंशन के लिए एक मिरर को लिया है, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज़ देखना, हम लोग जब भी, हम लोग छोटी क्लासेस से पढ़ते आ रहे हैं, एक बहुत ही सिंपल सा कंसेप्ट है कि राइट हैंड साइड वाला स्केल पे जो राइट हैंड साइड वाली जगह होती है वो पॉजिटिव में होती है, और वहीं पे अगर हम लोग पीछे की तरफ जाते हैं तो वो नेगेटिव होती है। बस वही बताया इसमें साइन कन्वेंशन। पॉजिटिव Distance towards the right is positive and distance towards the left is negative. बस यही बताया और कुछ नहीं है। हाइट अगर अपवर्ड में होगी तो वो पॉजिटिव में होगी, और अगर हाइट डाउनवर्ड में होगी, नीचे की तरफ होगी, तो वो नेगेटिव में होगी। यही हमें समझाने की कोशिश करी है। आई होप आपको समझ में आया हो, लेकिन एक क्वेश्चन से बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो एक ऑब्जेक्ट है जिसको प्लेस करा है at a distance of 10 centimetre from a convex mirror of focal length 15 centimetre. Focal length कितनी है ऑब्जेक्ट की? 15 सेंटीमीटर। अब हमें फाइंड करनी है पोजीशन ऑफ द ऑब्जेक्ट और नेचर ऑफ द इमेज। कैसे फाइंड करेंगे? बहुत आसान है। सबसे पहले हम फॉर्मूला देखते हैं, one V plus one U is equals to one F. क्या क्या चीज़ें गिवन है ये देखो क्वेश्चन के अंदर। सबसे पहले हमें ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस मतलब कि you given है, दैट इज 10 सेंटीमीटर, ये लिख लो, जो कि नेगेटिव में है। सर नेगेटिव या पॉजिटिव ये कैसे पता लगाया आपने? देखो जब मैं नेगेटिव बोल रहा हूं तो यहां पर पढ़ो, an object is plate placed at a distance of 10 centimetre from convex mirror. ये हमारा कॉन्वेक्स मिरर है, डिस्टेंस कितना है 10 सेंटीमीटर फ्रॉम कॉन्वेक्स मिरर। किस तरफ जा रहा है ये? टूवर्ड्स लेफ्ट डायरेक्शन के अंदर ऑब्जेक्ट प्लेस्ड है, तो मतलब क्या नेगेटिव में है ऑब्जेक्ट। क्लियर है? ये तो बहुत ही सिंपल सी बात है, तो इस वजह से नेगेटिव होगा हमारा ये जो यू होगा। फिर फोकल लेंथ क्या है? F is equals to 15 centimetre. Focal length हमें गिवन है डायरेक्टली। अब हमें फॉर्मूले के अंदर सारी चीज़ों को पुट करना है। सबसे पहले फॉर्मूला लिख लो, 1 upon F is equals to 1 upon U plus 1 upon V. अब हमें फाइंड क्या करना है? देखो गिवन क्या क्या है हमें, देखो यू पता है, एफ पता है, क्या फाइंड करना है? बहुत ही सिंपल है भैया, वी फाइंड करना है। तो हम लोग ये कर सकते हैं कि आपने पढ़ा होगा एल एच एस और आर एच एस रूल को, तो हम लोग अगर वन we को लेफ्ट हैंड साइड ले जाएंगे तो यहाँ पर ये दोनों माइनस हो जाएंगे, वन एफ और माइनस वन यू हो जाएगा। सिंपल है, बहुत सिंपल है, आसानी से कर रहे हैं हम लोग, अभी तक क्लियर है। अब चलो, अब one V is equals to one upon fifteen minus one upon minus ten. देखो माइनस माइनस क्या हो जाएगा भैया, प्लस हो जाएगा, प्लस हो गया। चलो one V is equals to one upon fifteen plus one upon ten. L C M ले लेते हैं, बिल्कुल ले लेते हैं, एल सी एम ले लिया हमने, मजे आ गए। One V is equals to two plus three upon thirty. अच्छा two plus three upon thirty आ गया, टू प्लस थ्री क्या होता है, फाइव होता है, तो फाइव अपॉन थर्टी हमारा आ जाएगा, one V is equals to five upon thirty. अब क्या करेंगे हम लोग, फाइव वन जा फाइव, फाइव सिक्स जा थर्टी, वन अपॉन सिक्स आ गया। वन लिखना ज़रूरी है क्या? नहीं, वन को हटा देते हैं चलो। अच्छा ये जो सिक्स है इसके आगे क्या नेगेटिव का साइन दिख रहा है तुम्हें? नहीं दिख रहा, पॉजिटिव का साइन है, तो v is equals to plus six centimetre. अब देखो v क्या है हमारा, पॉजिटिव है, और पॉजिटिव है इसका मतलब क्या है कि इमेज कहाँ पर फॉर्म हुई है, it is formed behind the mirror. Sir कैसे फॉर्म हुई है देख लो, ये देखो ये कॉन्वेक्स मिरर है, बिल्कुल है कॉन्वेक्स मिरर। अब देखो बिहाइंड द मिरर ये इमेज फॉर्म हो रही है, पॉजिटिव में है ना, देखो यहाँ पर मिरर के पीछे में फॉर्म हो रही है ये इमेज। तो यहाँ पर ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, बिहाइंड मिरर फॉर्म हो रही है ये इमेज। और इसको याद भी रखने की क्या ज़रूरत है, देखो कॉन्वेक्स मिरर के अंदर ज़्यादातर इमेजेस बनती ही बिहाइंड द मिरर हैं। और कैसी इमेज बनती है, वर्चुअल और इरेक्ट। वर्चुअल मतलब कि नकली और सीधी, सीधी और नकली इमेज बनती है। ये दो प्रॉपर्टीज़ तो आपको याद रहनी चाहिए। अगर आपने क्वेश्चन के अंदर पढ़ लिया है कि कॉन्वेक्स मिरर है तो ये चीज़ तो आप लिख ही दो कि इमेज कैसी होगी, वर्चुअल, इरेक्ट और बिहाइंड द मिरर, बस सिंपल है, ठीक है। तो ये हमारा जो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन के थ्रू हमने समझा कैसे मिरर का फॉर्मूला यूज़ करके हमें अप्लाई करना है और हमारा क्वेश्चन सॉल्व करना है। चलते हैं आगे। आगे हम लोग पढ़ेंगे Refraction of Light के बारे में। Refraction of Light का बहुत ही सिंपल सा मतलब होता है the bending of light at interface of two different mediums is called refraction of light. देखो यहाँ पर एक रे ऑफ light हमने पास करी एयर से, जैसे ही ये पानी के अंदर एंटर करने वाली थी, ये पानी के अंदर एंटर करी, लेकिन इसको जाना तो कुछ इस डायरेक्शन में चाहिए था, बट ये थोड़ी सी टेढ़ी हो गई। अब ये जो टेढ़ी हुई है ना, इसे ही बोल देते हैं हम लोग Refraction of Light. अब जो एयर है वो काफ़ी light थी और हमारा वाटर क्या था, वाटर हमारा थोड़ा डेंसर मीडियम था। बस ये दो चीज़ों की वजह से ही रिफ्रैक्शन क्रिएट हुआ है। और रिफ्रैक्शन से हम लोग बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें करते हैं, वो हम देखेंगे अभी। देखो लेकिन इसके बीच में हम लोगों ने क्या करा, एक ये पॉइंट था जहाँ पर ये टकराई थी, जहाँ पर ये रिफ्रैक्शन इसने शो करा था, रिफ्रैक्ट हुई थी हमारी रे। इस वाले पॉइंट को हमने क्या करा, एक गोला बना दिया और यहाँ से एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दिया और इस लाइन को बोल दिया हमने नॉर्मल लाइन, ठीक है। बस नॉर्मल लाइन हमने बना ली, सिंपल है नॉर्मल लाइन बनाना, ठीक है। कहाँ पर, जैसे एक रे ऑफ light आई, जैसे ही वाटर के अंदर वो गई, जिस पॉइंट पे वो वाटर के अंदर गई है यहीं पर हमने एक पॉइंट बनाया और एक सीधी लाइन खींच दी जिसको बोल दिया नॉर्मल लाइन। आगे देखते हैं हम लोग रेयरर और डेंसर मीडियम के अंदर जब इंसिडेंट रे जाती है तब क्या होता है, एक एक करके इन केस को समझते हैं। तो कोई भी ऐसी चीज़ जो कि हल्की होती है उसे हम लोग बोलते हैं रेयरर, और कोई भी चीज़ जो भारी होती है उसे बोलते हैं डेंसर। तो यहाँ पर हमने दो एग्जाम्पल लिए हैं। हमने एक रे ऑफ light यानी कि एक रे को पास करा है किसके अंदर, फ्रॉम एयर टू वाटर। जैसे ही ये रे ऑफ light वाटर के अंदर एंटर कर, करती है, इसको जाना तो इस पोजीशन में चाहिए था, लेकिन ये हल्की सी टेढ़ी हो जाती है और इसे ही हम लोग बोल देते हैं रिफ्रैक्टेड रे, और जो रे ऑफ light हमने ओरिजिनली पास करी होती है इसे बोलते हैं इंसिडेंट रे। अब यहाँ पर जो हमने एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करी थी कहाँ पर, इस वाले पॉइंट पे जहाँ पर ये एंटर करी थी वाटर के अंदर, इस स्ट्रेट लाइन को हमने नॉर्मल बोला था। तो इस नॉर्मल वाली लाइन से इंसिडेंट रे तक के एंगल को हम लोग बोलते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंट। और फिर यहाँ पर अगर हम लोग नीचे बात करें तो नीचे जो ये हमारी नॉर्मल वाली लाइन है और जो रिफ्रैक्टेड रे है, इस तक के एंगल को हम लोग बोलते हैं एंगल ऑफ Refraction. तो ये दो चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। अच्छा, अगर कभी भी एक रे ऑफ light पास होती है from rarer medium to denser medium तो क्या होगा, एंगल ऑफ इंसिडेंस ज़्यादा होगा compare to angle of refraction. देख सकते हो एंगल ऑफ इंसिडेंस बड़ा दिख रहा है, तो I will be greater than R, angle of incidence will be greater than refraction. अच्छा, एक और चीज़ नोट करो, ये जो हमारी रिफ्रैक्टेड रे है ये किसकी तरफ बेंड हो रही है, it is bending towards normal, तो हम लोग बोलेंगे बेंड्स टुवर्ड्स नॉर्मल। तो ये आपको एक केस याद रखना है हमेशा, कभी भी light अगर पास होगी रेयर से डेंसर मीडियम में तो आपको ये दो पॉइंट लिख देने हैं और ये सेम टू सेम ऐसी चीज़ें याद रखनी है। अच्छा, क्या वाटर से भी कोई डेंसर मीडियम हो सकता है? कमेंट सेक्शन के अंदर बताओ। और क्या ऐसा ही हमें रिएक्शन देखने को मिलेगा वहाँ पर भी, ज़रूर बताना। नेक्स्ट केस टू, एक डेंसर मीडियम है, उससे हमने एक रे ऑफ light को पास करा है इनटू रेयरर मीडियम। मतलब डेंसर मीडियम में वाटर ले लो, भारी हो गया, और एयर क्या हो गई कंपेयर टू वाटर, हल्की। तो वहाँ से हमने एक इंसिडेंट रे को पास करा। ये देखो, हमने जैसे ही इस इंसिडेंट रे को पास करा, यहाँ पर हमें देखने को मिला है एंगल ऑफ इंसिडेंस, और ये क्या हो गया, एंगल ऑफ Refraction. और बीच में जहाँ पर ये वाटर से बाहर निकली है, इस वाले एंगल पे हमने क्या करा है, एक नॉर्मल वाली लाइन ड्रॉ कर दी है। अच्छा, ये जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है और एंगल ऑफ Refraction है, आप बताओ इसमें से ग्रेटर कौन सा लग रहा है? सब बोलेंगे sir R will be greater than I, R जो है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा है कंपेयर टू आई। अच्छा, ये जो हमारी रे बाहर निकली है एंगल, ये जो हमारी रिफ्रैक्टेड रे बाहर निकली है, जिसे हम इमरजेंट रे भी बोल रहे हैं यहाँ पर, ये जो रिफ्रैक्टेड रे है क्या ये नॉर्मल की तरफ बेंड हो रही है या फिर नॉर्मल से दूर जाती हुई दिख रही है? तो आप सब बोलोगे कि it is bending away from normal. तो कभी भी एक रे ऑफ light जब डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम के अंदर जाती है तब हमें ये दो पॉइंट्स लिखने हैं और याद रखना है इन दोनों पॉइंट्स को। अब नेक्स्ट वाले पॉइंट पे चलते हैं। क्या हो अगर हम लोग सेम ही मीडियम के अंदर एक रे ऑफ light को पास करें, जैसे ऊपर भी एयर नीचे भी एयर, तो ना ही एंगल ऑफ इंसिडेंट देखने को मिलेगा ना ही एंगल ऑफ Refraction. तो यहाँ पर angle of refraction will be zero, angle of incident will be zero और कोई भी बेंडिंग नहीं होगी। तो अगर सेम मीडियम में एक रे ऑफ light को पास कर रहे हो तो कुछ भी नहीं होगा, ये याद रखना है आपको। अब केस फोर के अंदर क्या है, अगर हम लोग कुछ अपना जादुई दिमाग लगाएं, हम लोग क्या करें कि रेयरर मीडियम से एक रे ऑफ light को पास करें डेंसर मीडियम में, फिर उसे रेयरर मीडियम में पास करें तो क्या होगा।
इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है प्रिज्म। प्रिज्म के अंदर से जब भी हम लोग एक वाइट light को पास करते हैं तो वो जैसे ही वाइट light प्रिज्म के अंदर जाती है, प्रिज्म क्या है, एक डेंसर मीडियम, क्योंकि प्रिज्म ग्लास से बना हुआ है, glass is heavier compare to air, तो साफ बात है कि जैसे ही ये light जाती है ये क्या हो जाती है, सेवन कलर्स के अंदर डिवाइड हो जाती है। अब ये सेवन कलर्स जब बाहर निकलते हैं रिफ्रैक्टेड रे की फॉर्म में तो ये अलग-अलग कलर बन के निकलते हैं। ये देखो जैसे कि विबग्योर की फॉर्म में निकलते हैं, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red. तो इस तरीके से हमारा विबग्योर फॉर्म होता है। कभी भी अगर हम लोग रे ऑफ light को पास करते हैं from rarer to denser to rarer, तो हमें इस टाइप का कुछ एक इंटरेस्टिंग सा फिनोमेना देखने को मिलता है। आगे चलते हैं, आगे हम पढ़ते हैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बारे में। देखो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का मतलब क्या है ये भी हम समझ लेते हैं, लेकिन उससे पहले रेयरर मीडियम जिसको हम लोग बोलते हैं और डेंसर मीडियम जिसको बोलते हैं। रेयरर मीडियम क्या, जो थोड़ा light होता है, डेंसर मतलब कि जो थोड़ा हैवी होता है। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं कि रे ऑफ light की स्पीड किस में ज़्यादा होगी, एयर में या वाटर में? अच्छा, आप रन किस में फास्ट कर सकते हो, एयर में या वाटर में? सब बोलेंगे सर अगर मैं हाथ ऐसे ऐसे हवा में घुमाता हूँ और यही हाथ अगर मैं पानी के अंदर घुमाता हूँ तो प्रॉब्लम थोड़ी सी होती है, स्पीड थोड़ी स्लो हो जाती है। तो सेम light के साथ होता है, जब light एयर के अंदर ट्रैवल करती है तो वो काफ़ी ज़्यादा फास्ट होता है, मतलब रेयरर मीडियम के अंदर जो स्पीड ऑफ light होती है वो फास्ट होती है कंपेयर टू डेंसर मीडियम, जैसे कि वाटर। अच्छा, वाटर के अलावा और भी क्या एग्जाम्पल हो सकता है, आइज। अगर आइज के अंदर आप पास करते हो light को फ्रॉम वाटर टू आइज, तो वाटर से और ज़्यादा स्पीड स्लो हो जाती है, आइज में जाती है तो जब भी हमारी light. तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। नेक्स्ट है ऑप्टिकल डेंसिटी या फिर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, मतलब कि light की डेंसिटी। इसको हम लोग किन किन सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं, from N, M and mu. Basically इन्हें बोलते हैं हम लोग म्यू। म्यू का जो सिंबल है इससे हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं ऑप्टिकल डेंसिटी या फिर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को। अब एक केस स्टडी से समझते हैं हमारे इस रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बारे में। देखो यहाँ पर हमारे पास क्या था, हमारे पास है म्यू, म्यू ज़्यादा है और v यानी कि वेलोसिटी कम है। तो इस केस में क्या होगा कि म्यू ज़्यादा होने की वजह से वेलोसिटी कम हो जाएगी। In this case speed of light जो कि v था वो स्लो होगा क्योंकि ऑप्टिकल डेंसिटी यानी कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज़्यादा है। तो मतलब अगर म्यू बढ़ेगा तो जो हमारी स्पीड ऑफ light है यानी कि वेलोसिटी है वो डिक्रीज हो जाएगी। अच्छा, अगर मैंने स्पीड ऑफ light बढ़ा दी तो म्यू क्या हो जाएगा, अपने आप डिक्रीज होता हुआ आपको दिखेगा। जितनी ज़्यादा स्पीड ऑफ light होगी उतना कम म्यू होगा, जितना ज़्यादा म्यू होगा उतनी कम स्पीड ऑफ light होगी। तो दोनों एक दूसरे के अपोजिट वर्क कर रहे हैं। इन कंक्लूजन हम लोग ये बोल सकते हैं कि mu is inversely proportional to velocity. तो जो म्यू है दैट इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल, मतलब उल्टा चलते हैं दोनों। अगर म्यू ज़्यादा होगा तो वेलोसिटी कम होगी, अगर वेलोसिटी ज़्यादा होगी तो म्यू कम होगा। यही बताया है हमें। नेक्स्ट हम देखने वाले हैं Snell's law. Sine I by sine R is equals to constant.
Until medium remains same. समझते हैं इसको। केस वन के अंदर क्या हो रहा है, तो यहाँ पर हमारी एक इंसिडेंट रे आई। जैसे ही ये इंसिडेंट रे आती है, वाटर के अंदर एंटर करते ही ये रिफ्रैक्टेड, रिफ्रैक्शन दिखाती है, रिफ्रैक्टेड रे बन जाती है और थोड़ा सा नॉर्मल की तरफ बेंड करती है। अच्छा, इसका साइन आई और साइन आर से क्या मतलब है और स्नेल्स लॉ से क्या मतलब है, समझते हैं अभी। मान लीजिए ये इंसिडेंट रे ने एंगल बनाया था 10 डिग्री का। 10 डिग्री का एंगल तो सर नहीं बन रहा, नहीं बन रहा, लेकिन एग्जाम्पल के लिए समझा रहा हूँ आपको आसान करके। और रिफ्रैक्टेड रे ने एंगल बनाया 5 डिग्री का। दोनों में कितना डिफरेंस था, 5 डिग्री का। इसने 10 डिग्री का एंगल बनाया इंसिडेंट रे ने और इसने 5 डिग्री का। अच्छा, अब यहीं पर अगर हम लोग केस 2 के अंदर देखें तो जो हमारी इंसिडेंट रे थी इसे हमने थोड़ा सा टेढ़ा कर दिया। इसने एंगल बनाया 20 डिग्री का और जो रिफ्रैक्टेड रे थी इसने एंगल बनाया 15 डिग्री का। अब दोनों में कितना डिफरेंस था, 5 डिग्री का ही। अच्छा, अब हमने क्या करा, हमारी इंसिडेंट रे को थोड़ा और ज़्यादा टेढ़ा कर दिया। इसने एंगल बनाया 70 डिग्री का और जो हमारी रिफ्रैक्टेड रे थी उसने एंगल बनाया 65 डिग्री का। तो मतलब अब यहाँ पर आपको क्या समझ में आ रहा है, तीनों में ही 5 5 डिग्री का ही डिफरेंस था। मतलब साइन आई और साइन आर कांस्टेंट रहते हैं जब तक हमारा मीडियम जैसे एयर और वाटर ये दोनों सेम थे। अच्छा, अगर यहाँ पर मैं वाटर की जगह आईज यूज़ कर लेता तो शायद थोड़ा सा डिफरेंस आ जाता इंसिडेंट रे में भी और हमारी रिफ्रैक्टेड रे में भी। तो यही था हमारा स्नेल्स लॉ, काफ़ी आसान था। अब हम समझते हैं लेटरल डिस्प्लेसमेंट के बारे में। देखो, लेटरल डिस्प्लेसमेंट काफ़ी सिंपल है। एक हमने रे को पास करा, जैसे ही हमने इस रे को पास करा यहाँ पर रख दिया हमने ग्लास स्लैब। इस ग्लास स्लैब के अंदर जैसे ही ये रे जाएगी ये थोड़ी सी क्या हो जाएगी, नॉर्मल की तरफ बेंड हो जाएगी। एक्चुअल पाथ तो इसका ये था, ये देखो डॉट डॉट वाला, असलियत में तो इसे ऐसे जाना चाहिए था, बट ये कहाँ से रेयरर मतलब एयर से जैसे ही एक डेंस मीडियम यानी कि ग्लास के अंदर आई है ये थोड़ी सी नॉर्मल की तरफ बेंड हो गई है। अच्छा, ये सर कैसे मान लें हम लोग, देखो मैंने आपको बोला था ना केस वन के अंदर ही हमने पढ़ा था और मैंने आपको बोला था कि याद भी कर लेना जरा इसे। देखो कोई भी अगर हमारी इंसिडेंट रे जब भी रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम के अंदर जाती है तो वो किसकी तरफ बेंड होती है, टूवर्ड्स नॉर्मल, थोड़ा सा नॉर्मल की तरफ झुक जाती है। यहाँ पर भी यही हुआ है, कुछ अनोखी चीज़ नहीं हुई, नॉर्मल की तरफ बेंड हो गई। अब ये आराम से इंसिडेंट रे जा रही थी लेकिन अब ये ग्लास स्लैब से बाहर निकल रही है, तो मतलब क्या हो रहा है, it is getting out of denser medium to rarer medium. Glass क्या था, डेंसर मीडियम, और एयर क्या थी, रेयरर मीडियम। अब जैसे ही ये बाहर निकलेगी किसकी तरफ बेंड होगी? It will bend away from normal. कैसे मानोगे आप ये मेरी बात? अभी हमने स्टडी करा था केस टू के अंदर कि जब भी हमारी एक इंसिडेंट रे डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम के अंदर जाती है, so it moves away from normal, normal से दूर चली जाती है। देखो ऐसा ही हुआ है, नॉर्मल से दूर चली गई है ये। तो यहाँ पर यही था हमारा lateral displacement. Lateral displacement is the perpendicular distance between the emergent ray from glass slab and the incident ray produce forward. अच्छा, इसमें लेटरल डिस्प्लेसमेंट क्या था, अब आपको ये चीज़ क्लियर हो गई। लेटरल डिस्प्लेसमेंट मतलब कि जो एक्चुअल इसका पाथ था वहां से लेके इस वाले पाथ तक को हम लोग क्या बोल देते हैं, we call it lateral displacement. ये देखो एक्चुअली में ये ऐसे कुछ मूव करना चाहिए था इस इंसिडेंट रे को, बट ये कहाँ पर मूव कर गई, ये हल्का सा नॉर्मल की तरफ बेंड हो गई थी बिकॉज मीडियम चेंज हुआ था, एयर से ग्लास स्लैब के अंदर आई थी हमारी light, तो थोड़ा सा ये बेंड हो गई थी नॉर्मल की तरफ, तो इसी वजह से ये थोड़ी सी टेढ़ी हो गई थी। तो ये जो टेढ़ी हुई थी यहाँ तक टेढ़ी होकर आई है, फिर दोबारा जैसे ये एयर के अंदर रिलीज हुई है फिर दोबारा ये नॉर्मल के नॉर्मल से अवे बेंड हो रही है। तो यहाँ पर ये पॉइंट से लेकर ये वाला जो एक्चुअल इसको मूव करना चाहिए था जिस पॉइंट से, उस पॉइंट को हम लोग मार्क करके कह देते हैं लेटरल डिस्प्लेसमेंट, मतलब बेंड होने की एक तरीके से क्वालिटी को लेटरल डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं। अच्छा, लेटरल डिस्प्लेसमेंट के कुछ फैक्टर्स हैं जो हमें पता होने चाहिए। सबसे पहले अगर इंसिडेंट रे ज़्यादा होगी तो लेटरल डिस्प्लेसमेंट भी ज़्यादा होगा, अगर एंगल ऑफ इंसिडेंस ज़्यादा है तो उसकी वजह से हमारा डिस्प्लेसमेंट रे भी इंक्रीज हो जाएगी। अच्छा, अगर म्यू ज़्यादा है मतलब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज़्यादा है, उसकी वजह से भी हमारी डिस्प्लेसमेंट इंक्रीज होगी। जितनी ज़्यादा थिकनेस होगी उतनी ज़्यादा लेटरल डिस्प्लेसमेंट होगी, मतलब जितना मोटा ग्लास का स्लैब होगा उतनी ज़्यादा लेटरल डिस्प्लेसमेंट होगी। वॉयलेट कलर की सबसे ज़्यादा लेटरल डिस्प्लेसमेंट होती है क्योंकि वॉयलेट की सबसे छोटी वेवलेंथ होती है। अच्छा, लेटरल डिस्प्लेसमेंट का मतलब क्या होता है? बेंड होने की क्वालिटी है। देखो तो सबसे ज़्यादा देखो जब हमने व्हाइट light को प्रिज्म से पास करा है तो सबसे ज़्यादा कौन सा कलर बेंड हो रहा है, आप बोलोगे वॉयलेट वाला। ये देखो कितना ज़्यादा बेंड हो गया है। तो सबसे ज़्यादा लेटरल डिस्प्लेसमेंट मतलब बेंड होने की क्वालिटी किसने दिखाई है? वॉयलेट कलर ने। आई होप अब आपको ये क्लियर होगा। नेक्स्ट है, अगर हमारा लैम्डा यानी कि वेवलेंथ कम होगी तो लेटरल डिस्प्लेसमेंट ज़्यादा होगा। अच्छा, क्या ये हमें समझना है या याद, याद ही याद करना है? आपको सिर्फ याद ही करना है क्योंकि ये वाला टॉपिक काफ़ी ज़्यादा वास्ट है और आप बड़ी क्लासेस में पढ़ोगे अगर आप साइंस लेते हो तो। तो यहाँ पर अगर लैम्डा कम है मतलब वेवलेंथ कम है तो लेटरल डिस्प्लेसमेंट क्या होगी? ज़्यादा होगी। अब ये वेवलेंथ वाला टॉपिक बड़ी क्लास में आप अच्छे से समझोगे।
कॉन्वेक्स लेंस वो वाले लेंस होते हैं जिन्हें हम लोग कन्वर्जिंग लेंस भी बोलते हैं, मतलब कि अगर कोई भी रे ऑफ light आएगी तो वो कन्वर्ज यानी कि मिल जाएगी इनसे पास होने के बाद। और अगर कॉन्केव लेंस की बात करें तो ये डाइवर्जिंग लेंस भी कहलाए जाते हैं, मतलब कोई भी रे ऑफ light आएगी इनसे पास होने के बाद वो डाइवर्ज हो जाएगी, फैल जाएगी। आगे चलते हैं, कॉन्वेक्स लेंस का अगर हम लोग बिल्कुल सेंटर पॉइंट देखें तो इसे हम लोग बोलते हैं ऑप्टिकल सेंटर। आखिर कॉन्वेक्स लेंस बना कैसे है? जब हमने दो कॉन्वेक्स मिरर को जोड़ दिया आपस में तब हमारा कॉन्वेक्स लेंस बना है। अब कॉन्वेक्स लेंस के अंदर भी कुछ चीज़ें हैं जो हमें पता होनी चाहिए। एक तो ऑप्टिकल सेंटर, और फिर यहाँ पर जो फर्स्ट वाला हमारा कॉन्वेक्स मिरर था उसे बोल देंगे हम लोग, इसका जो सेंटर ऑफ कर्वेचर होगा सी वन, और जो दूसरे वाला हमने जोड़ा था हमारा कॉन्वेक्स मिरर उसके सेंटर को हम लोग बोल देंगे सेंटर ऑफ कर्वेचर टू, सी टू। ठीक है, आपको आई होप ये चीज़ें क्लियर होंगी, C one optical centre and C two. अब हम लोग फर्दर देखते हैं किस तरीके से वर्क करता है हमारा फोकस और सेकेंड फोकस हमारे कॉन्वेक्स लेंस में। तो ये हो गया एफ वन, मतलब एक हमारा जो कॉन्वेक्स लेंस था उसका फोकस हो गया ये, और एक ये दूसरा फोकस हो गया इसका जिसे बोला है हमने एफ टू, प्रिंसिपल फोकस और सेकंड फोकस। जो एफ वन है this is principal focus and this is second focus को हम लोगों ने क्या बोला है एफ टू। अब आगे देखते हैं हम लोग next, a ray of light. Convex lens का ये रूल है कि एक रे ऑफ light जब भी पास होगी थ्रू ऑप्टिकल सेंटर वो इमर्ज होगी विदाउट एनी डिविएशन। अभी हमने देखा था कैसे डिविएट हो रही थी light, डिविएट मतलब कि इधर उधर जा रही थी। कॉन्वेक्स लेंस में क्या हो रहा था, जो भी रे ऑफ light इससे पास हो रही थी वो क्या हो रही थी, इट वॉज कन्वर्जिंग, मिल रही थी एक साथ। तो ऐसा नहीं होगा कॉन्वेक्स लेंस के केस में। अगर हम लोग देखते हैं अगर एक ray of light optical centre से पास होगी तो वो स्ट्रेट उसी पाथ पर चलने वाली है। ठीक है, ये चीज़ आपको क्लियर होनी चाहिए। नेक्स्ट, अच्छा अगर वो इधर उधर से पास होगी तो क्या हो जाएगी, तो वो कन्वर्ज हो जाएगी, जैसा आप देख सकते हो। अच्छा कन्वर्ज कैसे होगी, जैसे एफ वन इसे बोला है हमने, अब एफ वन के अगर हम लोग पीछे देखें तो टू एफ वन, मतलब एफ वन का दुगना हो गया टू एफ वन। अच्छा एफ टू था हमारा एक, अब एफ टू का दुगना क्या हो गया टू एफ टू। बस ये दो चीज़ें आपको और याद रखनी है कॉन्वेक्स लेंस के अंदर। अच्छा ये लेंस जो है ये कन्वर्जिंग होता है, इस वजह से कोई भी रे ऑफ light स्ट्रेट आएगी, इसे जैसे ही पास होगी कन्वर्ज हो जाएगी, मिल जाएगी। लेकिन अगर ऑप्टिकल सेंटर से पास होगी तो वो नहीं मिलेगी, जैसा अभी हमने पीछे वाले रूल में पढ़ा है। नेक्स्ट, आगे हम लोग पढ़ते हैं कि इमेज फॉर्मेशन कैसे होता है कॉन्वेक्स लेंस के ऊपर। केस वन देखने वाले हैं, हमने ऑब्जेक्ट को पुट करा है बियॉन्ड टू एफ वन, जो टू एफ वन था इसके पीछे पुट कर दिया है ऑब्जेक्ट को, ठीक है। अब कैसी इमेज बनेगी, देखो एक हम लोग रे ऑफ light को स्ट्रेट लेके गए, एक रे ऑफ light को हमने ऑप्टिकल सेंटर से पास करा है। अब ये दोनों जाकर कहाँ से पास होगी, सबसे पहली वाली जो रे ऑफ light थी वो तो पास हो जाएगी एफ टू से, और जो ऑप्टिकल सेंटर वाली थी वो तो स्ट्रेट ही निकल जाएगी। तो अब ये जब स्ट्रेट जा रही है, यहाँ पर जा रही है, तो ये इस पॉइंट पर जाकर दोनों मिल जाते हैं। हम क्या कर देंगे, यहाँ पर एक डॉट लगा देंगे और यहाँ से ऊपर से हम लोग जो हमारा क्या था प्रिंसिपल, एक तरीके से हमारा प्रिंसिपल एक्सिस था, ये जो लाइन थी हमारी इसको प्रिंसिपल एक्सिस बोलते हैं हम लोग। यहाँ से क्या करेंगे, यहाँ से हम लोग प्रिंसिपल एक्सिस से एक लाइन खींचेंगे नीचे की तरफ और इसको ड्रॉ कर देंगे ए डैश और बी डैश लिखकर, ठीक है। अब यहाँ पर हमारी इमेज फॉर्म हुई है। अब इस इमेज के करेक्टरिस्टिक्स के बारे में लिखना है। इमेज कहाँ पर फॉर्म हुई है, जैसा मैंने आपको बोला था सबसे पहले हमें लोकेशन बतानी है एफ टू और टू एफ टू के बीच में, तो हम लोग लिख देंगे images form between F two and two F two. अच्छा, इमेज रियल होगी क्या? बिल्कुल, ये लाइंस असलियत में मिल रही हैं। अच्छा, इमेज कैसी फॉर्म हुई है, ऑब्जेक्ट का हेड इधर था और इधर हेड कैसा हो गया, उल्टा हो गया है, तो उल्टा हो गया, इसे क्या बोलेंगे हम लोग साइंस की लैंग्वेज में, इन्वर्टेड। अच्छा, ये देखो हमारा ऑब्जेक्ट का साइज और ये देखो हमारी इमेज का साइज। तो यहाँ पर जो हमारी इमेज है that is smaller than the object, तो इस वजह से डिमिनिश्ड लिखेंगे हम लोग इसका साइज। नेक्स्ट, अगर इमेज फॉर्मेशन कैसा होगा अगर हम लोग ऑब्जेक्ट को पुट करें एट टू एफ वन। देखो टू एफ वन के ऊपर हमने ऑब्जेक्ट को एग्जैक्टली पुट कर दिया। अच्छा, अब इसके अंदर क्या होगा, हम लोग एक स्ट्रेट लाइन लेके गए, फिर दूसरी लाइन लेके गए हमारी जो थी। अब देखो यहाँ पर ये जो स्ट्रेट आ रही थी, पैरेलल आ रही थी लाइन टू प्रिंसिपल एक्सिस, ये एफ टू से पास हो जाएगी और जो ऑप्टिकल सेंटर से पास हो रही थी वो स्ट्रेट जाएगी। ये यहाँ पर जाकर मिल रही हैं। अब यहाँ पर हम लोग लाइन ड्रॉ कर देंगे और फिर अब अपनी इमेज के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले इमेज फॉर्म कहाँ पर हुई है, टू एफ टू के ऊपर हुई है, तो हमने लिखा है images formed at two F two. अच्छा, असलियत में ये लाइन्स मिली हैं तो रियल है, रियल है। और फिर इमेज कैसी फॉर्म हुई है, उल्टी तो इन्वर्टेड है। साइज कैसा है ऑब्जेक्ट का और इमेज का, दोनों का साइज सेम है तो सेम साइज लिख देंगे। अच्छा, अब ऑब्जेक्ट को हम थोड़ा बीच में मूव कर लेते हैं, टू एफ वन के और एफ वन के बीच में, ये हमने बीच में रख दिया ऑब्जेक्ट को। अच्छा, एक इंसिडेंट रे को लेकर गए हम लोग, जैसे ही मिरर से पास होती है ये एफ टू से निकलेगी, जो फोकस सेकंड है उस वाले से निकलेगी, और एक ऑप्टिकल सेंटर से हमने रे को पास कराया। अब ये दोनों जाकर यहाँ पर मिल रही हैं, तो हमने ड्रॉ कर दिया ए डैश और बी डैश को यहाँ से एरो खींच के प्रिंसिपल एक्सिस से। अच्छा, इमेज जो है वो फॉर्म कहाँ पर हुई है, beyond two F two, two F two के भी पीछे जाकर फॉर्म हुई है। अच्छा, इमेज कैसी है, असलियत में मिल रही हैं ये लाइंस, बिल्कुल रियल है। अच्छा, इमेज उल्टी है, इन्वर्टेड है। ऑब्जेक्ट के कंपेयर में इमेज का साइज क्या है, काफ़ी ज़्यादा एनलार्ज है।
अब नेक्स्ट केस देखते हैं, केस नंबर 4। अच्छा, अब यहाँ पर हमने ऑब्जेक्ट को पुट करा है एट एफ वन। अभी कहाँ पर पुट था ऑब्जेक्ट? टू एफ वन और एफ वन के बीच में। अब एग्जैक्टली एफ वन पर पुट कर दिया। स्ट्रेट हम लोग एक लाइन लेके जाएंगे तो that will pass through F two, और फिर दूसरी लाइन हम लोग लेके जाएंगे ऑप्टिकल सेंटर से। अच्छा, अब ये दोनों जो रेज हैं ये कहाँ पर जाकर मिलेंगी और इमेज कहाँ पर बनेगी? इमेज बनेगी एट इन्फिनिटी। रियल इमेज बनेगी, इन्वर्टेड बनेगी, और साइज कैसा होगा उसका? हाईली एनलार्ज, यानी कि हाईली मैग्नीफाइड, बहुत बड़ी बनेगी। चलो अब हम ऑब्जेक्ट को पुट कर रहे हैं बिटवीन एफ वन एंड ओ, मतलब कि फोकस वन और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में पुट कर रहे हैं। चलो इमेज बना के देखते हैं हम लोग। अच्छा, इमेज इस केस में देखो नहीं बनेगी, सबसे पहली चीज़। तो हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा? इमेजिनेशन का यूज़। ये जो लाइन्स है ये कभी भी मिलने नहीं वाली, तो हम लोग इमेजिनेशन का यूज़ करेंगे। Dot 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 back side में इसके ड्रॉ कर देंगे लाइंस को, और हम लोग यहाँ पर हमारी इमेज को बना देंगे। ठीक है, अब ये देखो लाइंस तो मिलने नहीं वाली, तो हम पीछे ही ले जाएंगे खींच के इन लाइंस को। तो यहाँ पर हमने अपनी एक इमेजिनरी इमेज बना ली। अच्छा, इमेज कहाँ पर फॉर्म हुई है? Same side as the object, जहाँ पर ऑब्जेक्ट रखा था वहीं पर इमेज बनी है, लोकेशन पता चल गई। अच्छा, इमेज कैसी है? वर्चुअल, नकली है और सीधी है। ये देखो ऑब्जेक्ट भी सीधा था और इमेज भी इसकी सीधी बनी है। और इमेज का साइज कैसा है? Enlarge. In this case rays are diverging and diverging rays never meet. इस वाले केस के अंदर जो रेज थी वो डाइवर्ज हो गई थी और ये डाइवर्ज होने वाली रेज कभी भी नहीं मिलती। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट केस में, जिसके अंदर हम लोग इमेज फॉर्मेशन करवाने वाले हैं एट इन्फिनिटी, इन्फिनिटी पे कराने वाले हैं। करेक्टरिस्टिक्स ऑफ इमेज की बात करते हैं। इमेज कहाँ पर फॉर्म होगी? एट एफ टू। देखो इन्फिनिटी पे हम लोग ले गए हैं, ये रेज ऑफ, अ, हम लोग लेकर आए हैं, पैरेलल लाइंस लेकर आए हैं। अब देखो यहाँ पर जो इमेज है वो फॉर्म कहाँ पर होगी? एट एफ टू। यहाँ पर एफ टू पे फॉर्म हुई है इमेज, और जो इमेज है वो क्या है? रियल है। देखो असलियत में ही तो मिल रही है ये सारी लाइंस आकर एफ टू पे। अच्छा, कैसी इमेज होगी? इन्वर्टेड, उल्टी होगी, और इमेज का साइज कितना होगा? पॉइंट जितना, बहुत ही छोटा, जो कि हमें दिख रहा है यहाँ पर। देखो पॉइंट ही जितना साइज है। तो I hope अब आपको क्लियर होगा कैसे इमेज फॉर्मेशन होता है ऑन कॉन्वेक्स लेंस। अब हम देखने वाले हैं image formation in concave lens. कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिन्हें हमें याद रखना है। रूल्स काफ़ी ही सिंपल हैं। अगर कोई भी रे पास करती है थ्रू ऑप्टिकल सेंटर तो वो पास होगी अनडिविएटेड, मतलब कि कोई भी उसके अंदर चेंज नहीं आएगा अगर वो ऑप्टिकल सेंटर से पास होती है। यही केस कॉन्वेक्स लेंस में भी था। अच्छा, दूसरा रूल ये है कि जैसे कि हमने कोई भी ray parallel to principal axis pass कराई तो वो क्या हो जाएगी? It will diverge.
इस वजह से, इसके डाइवर्ज होने की वजह से ये रेज कभी भी रियलिटी में मिलने नहीं वाली, तो हमें ऐसे बैकवर्ड्स इमेजिनरी लाइंस ड्रॉ करके ही इमेज फॉर्मेशन करना पड़ेगा। अच्छा, एक अमेजिंग बात यह है कि कॉन्केव लेंस के अंदर ज़्यादा आपको केसेस नहीं पढ़ने, बस एक ही करेक्टरिस्टिक है इमेज का जो आपको याद रखना है और समझ लेना है। ऑब्जेक्ट को आप किसी भी पोजीशन पे पुट करोगे तो यही करेक्टरिस्टिक्स ऑफ इमेज आएंगे। तो यहाँ पर हमने ऑब्जेक्ट को पुट कर दिया between two F one and F one, कहीं पे भी पुट करते तब भी यही सेम रिजल्ट आता। तो यहाँ पर हमने एक रे को पास कराया फ्रॉम द कॉन्केव लेंस, तो ये डाइवर्ज हो गई, और फिर दूसरी रे को पास कराया फ्रॉम ऑप्टिकल सेंटर। अब ये डाइवर्ज हो गई है, इसका मतलब क्या है, ये दो रेज कभी भी मिलने नहीं वाली। तो अब इस केस में हम लोग क्या करेंगे, ये वाली जो हमारी रे है जो डाइवर्ज हुई है, इसको थोड़ा सा हम लोग पीछे की तरफ इमेजिनरी लाइंस ड्रॉ करके एफ वन पॉइंट पर जोड़ देंगे। अच्छा, अब यहाँ पर देखो हमने जो बैकवर्ड्स में ये डॉट डॉट के थ्रू इमेजिनरी लाइंस बनाई है, आखिरकार ये दोनों लाइंस कहाँ पर मिल रही हैं, इमेजिनरी वाली हमारी और एक ये जो रियल वाली थी, ये इस वाले पॉइंट पे मिल रही हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर अपना डॉट डॉट के थ्रू ही दिखाएंगे। डॉट डॉट का मतलब इमेजिनरी लाइंस होता है, तो डॉट डॉट के थ्रू ही हम अपनी इमेज का फॉर्मेशन दिखा देंगे। अच्छा, जो इमेज है वो कहाँ पर फॉर्म हुई है, on the same side as the object between F one and O, ये भी लिख सकते हो आप। दूसरा, अच्छा इमेज कैसी है, क्या असली है या नकली है, क्या असलियत में ये लाइंस मिली हैं, नहीं मिली हैं, तो ये क्या है, वर्चुअल। और इमेज कैसी है, बिल्कुल सीधी है, ये देखो ये भी सीधी है, ये एरो भी सीधा है और इसका भी हेड सीधा है, तो मतलब it is virtual, virtual erect and upright, मतलब सीधी है तो इरेक्ट एंड अपराइट बोलेंगे। अच्छा, साइज कैसा है इसका, इट इज स्मॉल, साइज कितना है, छोटा है कंपेयर टू द ये जो हमने अभी अभी ऑब्जेक्ट देखा है इसके कंपेयर में साइज जो इमेज का है वो काफ़ी छोटा है। अच्छा, यहीं पर हमारा ये चैप्टर खत्म होता है। आपने अगर यहाँ तक इस चैप्टर को देखा है और समझा है तो वेरी गुड, वेरी नाइस। इस चैप्टर को आप कम से कम अपने फाइनल बोर्ड्स के एग्जाम से पहले इस वीडियो के थ्रू तीन से चार बार रिवाइज ज़रूर करना, तो अच्छे से अच्छे मार्क्स आएंगे आपके। साथ में जितने भी केसेस हमने एक एक स्टेप बाय स्टेप स्टडी करे हैं उन्हें ड्रॉ भी करना, प्रैक्टिस भी करना, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ इमेज आपको तभी समझ में आएगा। So best of luck for your exams. Thanks for watching. See you in the next video. Bye bye till then. Mannu से ज्ञान लेते रहो।